हाय फ्रेंड्स, CAREER GUIDANCE में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। एंड फ्रेंड्स, आज का जो VIDEO है वो है आपका BPSE-212 का, और हम देखेंगे इसमें चैप्टर फाइव, फोर तक चैप्टर कंप्लीट हो गए हैं। यदि आपने वॉच नहीं किया है तो वॉच कर लीजिएगा, इसका पीडीएफ डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे दे दूंगी, वहां से डाउनलोड कर लीजिएगा। वेरी इंपॉर्टेंट ये चैप्टर है क्योंकि ये भारतीय संविधान का निर्माण, भारतीय संविधान का किस तरह से निर्माण हुआ उसके बारे में इसमें हम पढ़ेंगे, ठीक है। तो चलिए फिर देख लेते हैं, चैप्टर आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकता है। तो इसमें थोड़ा सा देखते हैं कि भारतीय संविधान ने प्रक्रियात्मक एवं तात्विक मामलों के लिए बड़ी संख्या में समितियों की स्थापना की। कुछ समितियों ने मुद्दों पर सावधानीपूर्वक विचार विमर्श करने के साथ साथ बाहरी व्यक्तियों से भी सुझाव लिए। प्रारंभिक कार्यों के पूरा होने तथा संविधान सभा में कमेटी की रिपोर्ट पर विचार विमर्श हो जाने के उपरांत उसे प्रारूप समिति के सामने संविधान के मसौदे पर की गई संस्तुतियों को समाविष्ट करने के लिए अग्रास-, अग्रसारित किया गया। संविधान का प्रारूप संविधान सभा में आया। संविधान के मसौदे की सभी विधियों को तीन बार पढ़ा गया। कुछ मसौदों पर बार-बार विमर्श हुए। बहस गंभीर एवं गहन थी। तीन वर्षों के कार्य के उपरांत भारत की संविधान सभा ने विश्व का सबसे बड़ा लिखित संविधान प्रस्तुत किया। 29 नवंबर 1949 को संविधान सभा के अध्यक्ष डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद ने इसको प्रमाणित किया तथा 26 जनवरी 1950 से लागू हुआ और इसी दौरान पाँच सौ चौवन राजवाड़े भारतीय गणतंत्र में शामिल हुए। ये है हमारा संविधान, अगर हम छोटे संक्षिप्त में कहें। इस संविधान की खासियत क्या है, विशेषताएं क्या है, देखिए। तो सबसे पहले इसकी जो विशेषताएं थी कि इसमें किसी भी कार्य को पूरा करने के लिए संविधान सभा में कमेटी रिपोर्ट पर विचार विमर्श किया। उसके बाद इतना ही नहीं, संविधान में बहुत सारे देशों के जो संविधान में ला थे, रूल कानून थे, उनको लिया गया है, उस संविधान से भी उठाया गया है। उसके बाद इसमें बहस की गई, ठीक है ना, विचार विमर्श हुए, बहस भी की गई और उसके बाद जाके कहीं पे दो साल ग्यारह महीने अठारह दिन बाद हमारा जो लिखित संविधान, सबसे बड़ी विशेषता हमारे संविधान की है कि विश्व का सबसे बड़ा और लिखित संविधान है, सबसे बड़ी विशेषता हमारे संविधान की ये है, ठीक है ना। और लचीला संविधान है, इसमें परिवर्तन किए जा सकते हैं, जो कि 29 नवंबर 1949 को तैयार हुआ और डॉक्टर राज, राजेंद्र प्रसाद ने इसको प्रमाणित किया, यानी अध्यक्षता में, और 26 जनवरी 1950 को इसे लागू कर दिया गया और चार सौ चौवन राजवाड़े भारतीय गणतंत्र में शामिल हुए, क्योंकि पहले अंग्रेजों का शासन था, अंग्रेज भारत छोड़कर चले गए, तब जाके कहीं संविधान बनाया गया और 26 जनवरी 1950 को लागू किया गया। जो राजवाड़े यानी जो राजा लोग थे अलग अलग थे, वो जो है पाँच सौ चौवन राजवाड़े जो थे वो हमारे इस देश में या हमारे इस गणतंत्र में शामिल हो गए, जिसमें कश्मीर भी है और जो आज तक भी उसकी समस्या बनी हुई है। चलिए आइए इसके इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस लेते हैं। तो देखिए इसमें यदि हम क्वेश्चन लेते हैं, सबसे पहला हमारा क्वेश्चन है वो है संवैधानिक सरकार का क्या अर्थ है। संवैधानिक सरकार इंपॉर्टेंट हो सकता है आपके लिए। तो देखिए मोटे तौर पर लोकतांत्रिक विश्व में दो प्रकार के संविधान हैं, ठीक है, पहले ये समझ लेते हैं।
तो एक वो संविधान यानी पहला संविधान, वे संविधान जो शताब्दियों से प्रथाओं, परंपराओं, वैधानिक घटनाओं तथा न्यायिक निर्णयों के जरिए धीरे धीरे निर्मित हुए, जैसे कि United Kingdom, Canada, Australia, New Zealand और ब्रिटिश डोमिनियम जो है, इनमें ये ऐसे संविधान हैं जो अपनी परंपराओं को मान रहे हैं, परंपराओं से, प्रथाओं से ही ये चीज़ संविधान बनाए गए हैं। लेकिन एक दूसरा संविधान है, वे संविधान जो सामान्यतः क्रांति के बाद नई शासन प्रणाली में एक ताजी शुरुआत के लिए संविधान प्रतिनिधि सभाओं द्वारा निर्मित किए गए। और इन प्रतिनिधियों सभाओं के विभिन्न नाम है, राष्ट्रीय सभा, संवैधानिक सम्मेलन और संवैधानिक सभा। तो संविधान जो होता है वो कितने तरह के होते हैं? दो प्रकार के होते हैं, ठीक है ना। और इन दोनों प्रकार के संविधानों में संविधान का अर्थ है आधारभूत नियमों की एक संस्था जो अब आसानी से परिवर्तित नहीं की जा सकती तथा सभी सरकारों एवं नागरिकों द्वारा सम्मानित होती है। तो देखिए एक ऐसी सभा हो, संस्था होती है, ठीक है ना, आधारभूत नियमों की, यानी नियमों के संविधान में क्या होता है, नियम ही तो होते हैं, ला कानून होता है। तो नियमों की एक ऐसी संस्था जो आसानी से परिवर्तित ना हो, ठीक है ना, और सरकारों और नागरिकों द्वारा सम्मानीय हो, यानी लोग, सरकार और नागरिक उसका सम्मान करें, वो संविधान कहलाती है। और आपको पता है कि संविधान को बदलना इतना आसान नहीं होता है, किसी कानून को बनाना या तोड़ना इतना आसान नहीं होता है। उसमें प्रधानमंत्री की रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है, मंत्रिपरिषद की होती है, विपक्ष जो होता है उसके भी वोट की ज़रूरत उसमें पड़ती है, ठीक है ना, और साथ ही साथ में प्रधानमंत्री सॉरी राष्ट्रपति की भी ज़रूरत पड़ती है। इसीलिए कहा जाता है कि संविधान किसी भी लॉ, किसी कानून को इतनी आसानी से हम तोड़ नहीं सकते हैं और उसे बना भी नहीं सकते हैं, ठीक है ना। तो अकेले प्रधानमंत्री बना सकता है और ना ही अकेले राष्ट्रपति इसको बना सकते हैं। तो ये हमारा पहला क्वेश्चन था कि संवैधानिक सरकार का क्या अर्थ है।
तो वह सरकार या एक सरकार जो संविधान के अनुसार काम करती है, या फिर एक सरकार जिसमें एक संविधान मौजूद होता है, वह संवैधानिक सरकार कहलाती है, ठीक है।
दूसरा क्वेश्चन ले लेते हैं, संविधान सभा। संविधान सभा क्या है, ठीक है। अब ब्रिटिश औपनिवेशिक व्यवहार में देश के लिए संविधान निर्मित करने हेतु तो एक संविधान सभा का विचार अनोखा था और 1934 में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस द्वारा इसकी मांग रखी गई कि एक हमारे लिए भी संविधान सभा होना चाहिए। मुस्लिम लीग इसकी विरोधी थी क्योंकि उसे संदेह था कि वयस्क मताधिकार द्वारा चुनी हुई संविधान सभा में कांग्रेस का प्रभुत्व होगा और जिसको लीग एक हिंदू दल मानती थी। यही था मेन बंटवारे का, हिंदुस्तान और पाकिस्तान के बंटवारे का रीजन भी यही था। कैबिनेट मिशन ने अपनी योजना में प्रमुख गुटों के प्रतिनिधित्व को मिलाकर एक संविधान सभा तथा निर्मित करने का सुझाव दिया। यानी जो उस समय ब्रिटिश शासनकाल में जो कैबिनेट था उसने कहा कि ठीक है, अपने प्रतिनिधियों को, कुछ ब्रिटिश प्रतिनिधि थे और कुछ इंडियन थे, ठीक है ना, और उन्होंने संविधान निर्मित करने के लिए कहा और कैबिनेट मिशन के विचार में से निर्मित करने का आदर्श रास्ता था। वयस्क मताधिकार के आधार पर चुनाव, परंतु इसके लिए समय का अभाव था और उसी वर्ष में पहले प्रांतीय विधायिकाओं का चुनाव सीमित मताधिकार एवं सांप्रदायिक इलेक्टोरेट के आधार पर हो चुका था और कैबिनेट मिशन ने प्रस्ताव रखा कि इन्हीं प्रांतीय विधानसभाओं द्वारा संविधान सभा का चुनाव होना चाहिए।
और संविधान सभा ने प्रत्यात्मक एवं तात्विक मामलों के लिए बड़ी संख्या में समितियों की स्थापना की और कुछ समितियों ने मुद्दों पर सावधानीपूर्वक विचार विमर्श करने के साथ साथ बाहरी व्यक्तियों से भी सुझाव लिए और प्रारंभिक कानून कार्यों को पूरा होना, होने दिया। अच्छा, यहाँ पे देख लेते हैं क्योंकि संविधान सभा क्या होती है। तो देखिए, संविधान सभा जैसे जस्ट अभी हम पढ़ के आ रहे हैं कि संविधान का अर्थ ही क्या होता है, नियमों की एक संस्था होती है, ठीक है ना। तो वहाँ उस सभा में, संविधान सभा में, जैसे अगर हम यहाँ पे स्टेट, सॉरी, सेंटर की बात करते हैं तो उसमें लोकसभा होती है, राज्यसभा होती है, ये तो संविधान सभा है ना। संविधान की दो सभाएं होती हैं, किस लेवल पे, सेंट्रल लेवल पे लोकसभा और राज्यसभा होती है, ठीक है ना। तो यहाँ पे जो सांसद होते हैं वो चुन के आते हैं। और ठीक उसी तरह से अगर हम स्टेट लेवल की बात करते हैं तो स्टेट लेवल पे क्या होती है, विधानसभा होती है। वहाँ पे राज्य, एक राज्य का यानी कि विधानसभा जो होती है या विधान परिषद जो होती है वो एक राज्य की होती है। तो वहाँ पे राज्य के अंदर के लोग चुन के आते हैं। लेकिन जो संविधान राज्यसभा और लोकसभा में जितने सांसद होते हैं वो राज्यों से चुन के आते हैं। ये फर्क होता है और यही होता है आपका संविधान सभा, यानी इसके अंग होते हैं लोकसभा, विधानसभा और लोकसभा, राज्यसभा और फिर इधर विधानसभा होती है। तो ये आपका जो संविधान सभा यहाँ पे दिया है ये आपका 1934 का दिया हुआ है। तो वहाँ पे कैबिनेट मिशन था, उसने मंजूरी दे दी थी कि जो एक संविधान सभा की स्थापना की जाए। लेकिन यहाँ पे जो मुस्लिम लीग था वो उस चीज़ का विरोधी था, उसको डर था कि क्योंकि अगर मताधिकार जो है 18 वर्ष रख दिया जाएगा तो वहाँ पे वयस्क लोग को वोट देने का हक हो जाएगा, तो वहाँ पे ज़्यादा जो चुन के सरकार आएगी वो हिंदुओं की आएगी, इसलिए मुसलमानों को थोड़ा अपने लिए खतरा लगता था। लेकिन ऐसा हुआ नहीं है। वो जो इलेक्ट्रो इलेक्टोरेट होता है उसके आधार पर ही चुनाव हुआ था और कैबिनेट ने एक प्रस्ताव भी रख दिया था कि जो प्रांतीय विधानसभाएं हैं उन्हीं का संविधान द्वारा चुनाव होना चाहिए, यानी प्रांतीय विधानसभाओं का भी संविधान सभा द्वारा चुनाव होना जरूरी है, ना कि सिर्फ केंद्र का, ठीक है।
अगला क्वेश्चन, अंतरिम सरकार पर कैबिनेट मिशन का क्या प्रभाव था, ये देख लेते हैं, ठीक है ना, कि अंतरिम सरकार पर कैबिनेट मिशन का क्या प्रभाव था।
देखिए, संविधान सभा की जो दो सौ तिरानवे सीटें गवर्नर के प्रांतों को उनकी संख्या शक्ति के आधार पर आवंटित की गई थी। तो उस समय संविधान सभा की सीटें कितनी थी, दो सौ तिरानवे थी, और वहाँ पे गवर्नर के प्रांतों को उनकी जनसंख्या शक्ति के आधार पर आवंटित की गई थी। और मुख्य कमिश्नर के प्रांतों का प्रतिनिधित्व चार सदस्यों द्वारा होना था, जैसे उस समय गवर्नर होते थे, आजकल के मुख्यमंत्री होते हैं। तो तिरानवे सीटें पाँच सौ छाछठ राजवा राजवाड़ों द्वारा शासित प्रदेशों को आवंटित की गई थी। और बाद में संविधान सभा की वार्ता समिति तथा राजाओं के बीच सहमत बनी कि राजवाड़ों का प्रतिनिधित्व करने वाले आधे सदस्य चुनाव द्वारा तय होंगे तथा आधे राजाओं द्वारा निर्मित किए जाएंगे। यानी कि इसमें भी आ, ये कहा गया कि संविधान सभा के हिसाब से, क्योंकि ये औपनिवेशिक की संविधान सभा हम पढ़ रहे हैं, तो दो सौ तिरानवे सीटें थीं और जिसका बंटवारा जनसंख्या शक्ति के आधार पर किया जाता था और इसी के आधार पर कमिश्नर के प्रांतों का प्रतिनिधित्व चार सदस्यों द्वारा होना था और तिरानवे सीटें जो थी पाँच सौ छाछठ राजवाड़ों द्वारा शासित प्रदेशों को बांट दी गई थी। और राजाओं ने फिर ये कहा कि नहीं, सहमति एक बनाई गई कि जो राजवाड़ों का प्रतिनिधित्व करने वाले आधे सदस्य जो हैं वो चुनाव द्वारा तय होंगे और आधे सदस्य राजाओं द्वारा निर्मित किए जाएंगे, सभी चुनाव द्वारा निर्मित नहीं किए जाएंगे, क्योंकि उनको भी डर था कि अगर चुनाव के द्वारा निर्मित किए जाएंगे सभी बनेंगे तो यहाँ पे हमारा जो राज्य है वो खत्म हो सकता है। कैबिनेट मिशन का प्रस्ताव था कि जब तक संविधान निर्माण की प्रक्रिया चलती रहेगी तब तक प्रमुख दलों के प्रतिनिधियों की सहायता से गवर्नर जनरल सरकार चलाता रहेगा और कांग्रेस एवं मुस्लिम लीग के बीच आंतरिक सर, अंतरिम सरकार के घटकों के बारे में कुछ मतभेद थे, परंतु उनको दूर कर लिया गया। पहले मुख्यतः कांग्रेस के सदस्यों तथा बाद में मुस्लिम लीग को शामिल करके एक नई कार्यकारी परिषद का निर्माण किया गया। तो यहाँ पे अब कैबिनेट का प्रस्ताव, एक कैबिनेट मिशन ने अपना प्रस्ताव दे दिया कि जब तक संविधान निर्माण की प्रक्रिया चलती रहेगी तब तक प्रमुख दलों के जो प्रतिनिधि हैं उनकी सहायता से गवर्नर जनरल सरकार चलाता रहेगा। अब मतलब वो अभी भी राज करना चाह रहे थे और कांग्रेस एवं मुस्लिम लीग के बीच में भी बहुत कंफ्यूजन था इस बात को लेकर के, लेकिन उस कंफ्यूजन को दूर कर लिया गया और जो कांग्रेस के सदस्य थे तब बाद में मुस्लिम लीग को शामिल करके एक नई कार्यकारी परिषद का निर्माण किया गया, दोनों अब साथ में हो गए। और संविधान सभा के लिए वर्गीय योजना संबंधी मतभेदों को हल नहीं किया जा सका और कांग्रेस के प्रभागों में बैठना तो स्वीकार कर लिया, परंतु प्रभागों द्वारा निर्मित वर्गों में शामिल होने से उन्होंने इनकार कर दिया और मुस्लिम लीग ने भी संविधान सभा में शामिल न होने का फैसला किया और जब तक कांग्रेस कैबिनेट मिशन द्वारा निर्धारित वर्गीय व्यवस्था को न मान ले तब तक के लिए। और 9 दिसंबर 1946 को गवर्नर जनरल लॉर्ड माउंटबेटन द्वारा, ये लास्ट गवर्नर जनरल थे यहाँ के भारत के, 9 दिसंबर 1946 को गवर्नर जनरल लॉर्ड माउंटबेटन द्वारा जब संविधान सभा की बैठक बुलाई गई तो मुस्लिम लीग के सदस्य अनुपस्थित थे। वे तब तक सभा में शामिल नहीं हुए जब तक ब्रिटिश भारत के विभाजन का निर्णय नहीं ले लिया गया। और 14 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को जब ऐसा हुआ तब भारत की संविधान सभा में सिर्फ 23 मुस्लिम लीग के सदस्य शामिल हुए, बाकी पाकिस्तान की संविधान सभा में चले गए। यानी कि यहाँ पे वही मैं कह रही थी कि हिंदू मुस्लिम वाली बात हो रही थी और कितनी गवर्नर जनरल ने कितनी सारी बैठकें बुलाई, उसमें जो मुस्लिम लीग था वो नहीं आ रहा था। आखिर मजबूर होकर के वह यहाँ पे भारत विभाजन का निर्णय ले लिया गया, क्योंकि वो पाकिस्तान बनाना चाह रहे थे, मुसलमानों के लिए एक अलग देश बनाना चाह रहे थे। ठीक है ना, उनको ये मानना था कि यहाँ पे हिंदू लोग ज़्यादा है तो इनके अंग्रेज़ों के जाने के बाद मुसलमान यहाँ पे नहीं रह पाएंगे, उनके साथ अच्छा व्यवहार नहीं किया जाएगा, यहाँ का जो एक तरह से गवर्नेंस है वो हिंदुओं को दिया जाएगा। ये कुछ भ्रम था जो उन्होंने पाल के रख लिया था, आखिर मजबूर होकर भारत का विभाजन किया गया। और 14 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को जब ऐसा हुआ तो भारत की संविधान सभा में सिर्फ 23 मुस्लिम लीग के सदस्य शामिल हुए थे और जितने भी मुस्लिम लीग के सदस्य थे वो सब पाकिस्तान सभा में चले गए थे। और विभाजन के फलस्वरूप भारत की संविधान सभा की क्षमता में एक तिहाई की कमी आ गई और सभी पार्टियों ने अपने सदस्यों को गंवाया और अनुपातिक रूप से कांग्रेस की शक्ति बढ़ गई। इसीलिए कांग्रेस की शक्ति बढ़ी थी और पाकिस्तान के शरणार्थियों के आगमन के बाद कुछ और सदस्यों को जोड़ा गया। यहाँ पे जो पाकिस्तान के शरणार्थी का मतलब यहाँ पे है कि जो पाकिस्तान में हिंदू लोग रह रहे थे, सिख लोग रह रहे थे, ठीक है, क्योंकि पंजाब जो था आधा भाग, सिंध का आधा भाग, ये सभी पाकिस्तान को दे दिया गया था, तो वहाँ पे रहने वाले हिंदू सिख लोग लौट के अपने यहाँ भारत में आ रहे थे, तो उसकी भी समस्या यहाँ पे बढ़ गई थी। तो ये है आपका क्वेश्चन जो था हमारा, सॉरी जो हमारा क्वेश्चन था आपका कि अंतरिम सरकार पर कैबिनेट मिशन का क्या प्रभाव था, ठीक है। अब हम नेक्स्ट देखते हैं कि संविधान सभा में कितने प्रकार का नेतृत्व था, बताएं। मुझे इतना इंपॉर्टेंट नहीं लगता, लेकिन फिर भी इसको देख लीजिए। दो प्रकार का नेतृत्व था, क्योंकि कांग्रेस का शक्तिशाली बहुमत था उस समय संविधान सभा में, कोई ऐसी पार्टी नहीं थी जो बिल्कुल आगे आ सकती थी, और कांग्रेस का जो स्थायित्व था वो स्टार्टिंग से आज़ादी के समय से था, और उसमें पिछली ब्रिटिश सरकार विधायिका में कानून विशेषज्ञ एवं विधानमंडल के महत्वपूर्ण सदस्य भी थे, ठीक है। तो यहाँ पे देख लेते हैं कि मोटे तौर पर संविधान सभा में दो प्रकार का नेतृत्व था, एक राजनीतिक था, दूसरा तकनीकी था, ठीक है ना। तो कांग्रेस पार्टी के संख्यात्मक प्रभुत्व के कारण प्राकृतिक रूप से नेतृत्व इसी के नेताओं के पास में था और उच्च स्तरीय नेतृत्व में भी शामिल थे, जैसे जवाहरलाल नेहरू, सरदार वल्लभ भाई पटेल, मौलाना अबुल कलाम आज़ाद, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, ये सभी कांग्रेस में थे। और ग्रेनविल ऑस्टिन ने नेहरू, पटेल, आज़ाद प्रसाद की टीम को जो है ओलिगार्की यानी ऐसे व्यक्तियों का समूह जो राज्यों को नियंत्रित करे कहा, और इस स्तर के नीचे केंद्र के कैबिनेट मंत्री जो प्रांतीय प्रधानमंत्री होते थे, भूतपूर्व कांग्रेस अध्यक्ष पट्टाभी सीतारमैया तथा महत्वपूर्ण कांग्रेसी नेता जैसे के एम मुंशी, ठाकुर दास भार्गव, ए बी ठक्कर एवं शिव प्रकाश थे। तो यहाँ पे आपको थोड़ा सा कांग्रेस के बारे में लिखना है, राजनीतिक और तकनीशियन के बारे में, कि जो कुछ लोग ऐसे थे जो राजनीति करना चाहते थे और कुछ लोग ऐसे थे जो संविधान को अभी भी तकनीकी मामले से देखना चाहते थे, उसके हिसाब से काम करना चाहते थे। उनमें एक था डॉक्टर अंबेडकर, जो, जो जिन्होंने अपनी तकनीकी दक्षता को राजनीति समझ के साथ मिला लिया, जैसा कि कुछ कांग्रेसियों जैसे संथानम, टी टी कृष्णमाचारी ने किया, जिनकी पार्टी के साथ जुड़ाव लंबा नहीं था, ठीक है। और ये लोग आलोचक भी थे संविधान के प्रारूप में। संविधान सभा में विपक्ष, तो विपक्ष का स्वरूप भी अस्थायी था। कैबिनेट मिशन ने भारतीयों को तीन समुदायों में बांट दिया था, सामान्य, मुस्लिम एवं सिख। तो कांग्रेस पार्टी ने प्रबल रूप से समान प्रभाव को अपने प्रभुत्व में ले लिया। सिख अकाल पंथ के साथ एक समझौता कर लिया और उसने अब्दुल कलाम आजाद एवं रफी अहमद किदवई जैसे राष्ट्रवादी मुस्लिमों को भी नामित किया। और विभाजन के बाद मुस्लिम लीग की शक्ति व्यापक रूप से कम हुई और इन सब के बीच गांधी जी की हत्या के बाद भारत में मुस्लिम लीग ने खुद को भंग कर दिया और इसके अधिकतर सदस्य कांग्रेस पार्टी में शामिल हो गए और इसमें सर मोहम्मद सादुल्लाह को संविधान सभा की प्रारूप समिति में शामिल किया गया और सिर्फ मुस्लिम लीग की मद्रास प्रांत की शाखा जो थी अपनी पहचान को बचाए रखने का निर्णय लिया और लगातार परंतु अपेक्षणीय विपक्ष की भूमिका निभाई थी। हाँ, विपक्ष की भूमिका थी कि कांग्रेस के विपक्ष में कौन-कौन लोग थे।
एक इसमें देख लेते हैं फेंस सिटर्स क्या है, ठीक है ना, फेंस सिटर्स देख लेते हैं।
तो कांग्रेस ने न केवल हिंदू महासभा के दो नेताओं एम आर जयकर या श्यामा प्रसाद मुखर्जी को नामित किया, बल्कि दो समाजवादी एवं दो फॉरवर्ड ब्लॉक के यानी सुभाष चंद्र बोस जी के जो पार्टी थी फॉरवर्ड ब्लॉक उसके सदस्यों को भी नामित किया। और उन्नीस सौ अड़तालीस की शुरुआत में समाजवादियों एवं फॉरवर्ड ब्लॉक ने कांग्रेस के साथ अपने संबंध को तोड़ दिया था और सदस्यों की सभा से त्यागपत्र देने का निर्देश दिया, परंतु सदस्यों ने इसे इनकार कर दिया और संविधान सभा में बने रहे हैं। तो इस तरह से व्यक्ति इसमें कुछ कांग्रेसी भी थे, संविधान के कई पक्षों के आलोचक थे, परंतु उनको आत्म अपरिवर्तनीय विपक्षी नहीं कहा जा सकता और संविधान सभा की कार्य समिति के पश्चात उन्होंने अधिकांश से संतोष व्यक्त किया। यही आपका था, क्या बोलते हैं, फेंस सिस्टर्स, ठीक है। ये आपका लेसन इंपॉर्टेंट है आपके लिए, इसमें से क्वेश्चन भी एक दो जो है वेरी इंपॉर्टेंट है। वेल, हम आपके लिए लास्ट में वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस लेके आएंगे और ओल्ड क्वेश्चन पेपर भी लेके आएंगे और उसमें करेंगे मूल्यांकन कि कौन से जो क्वेश्चन है बार बार रिपीट किए गए और आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। तो वीडियो कैसा लगा जरूर बताइएगा, वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए। सिर्फ इसमें आप पढ़ लीजिए कि भारतीय संविधान का निर्माण जो है वो किस तरह से हुआ, यानी संवैधानिक सरकार का क्या अर्थ है, अंतरिम सरकार पर कैबिनेट मिशन का क्या प्रभाव पड़ा, ये क्वेश्चन आपके लिए वेरी इंपॉर्टेंट हो सकता है, इसको आप पढ़ लीजिए, ठीक है। चलिए फिर पीडीएफ डिस्क्रिप्शन बॉक्स से डाउनलोड कर लीजिएगा। नेक्स्ट वीडियो के साथ हम आपसे फिर मिलते हैं, तब तक के लिए टेक केयर, बाय।